हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे EAC versus CT Dream11 stats plus info, यानी कि सनराइजर्स ईस्टर्न केप और एमआई केप टाउन के बीच में, जो आपको साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का मैच नाइन होता दिखने वाला है। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं कहूँगा, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, जरूर हमारे टेलीग्राम चैनल में आ जाए। यहाँ पे टू लाख फोर्टीन थाउजेंड लोग जुड़ चुके हैं। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो से अगर आपको लगता है आपको कुछ फायदा होगा तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए। इस मैच का वेन्यू रहेगा सेंट जॉर्ज पार्क ग्यूबर्चा। आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रन देखने को मिल जाते हैं। अभी तक इस सीजन में एक मैच हुआ है, उसमें भी बल्लेबाजों ने काफ़ी इंजॉय किया था। ईस्टर्न केप ने 193 जबकि प्रिटोरिया ने 170 किए थे। 11 में से उस मैच में 8 विकेट फास्ट को और 3 स्पिन को देखने को मिली थी। कुल मिला के मेरे हिसाब से एक अच्छा स्कोरिंग ग्राउंड है। यहाँ पे 160 170 का स्कोर बनना चाहिए और डिपेंड करता है कि अब कैसी बल्लेबाजी करी जाती है, बट पिच तो थोड़ी सी बल्लेबाजों को फेवर कर रहेगी। ईस्टर्न केप को अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एडम जरिंगटन जीरो छः छत्तीस बत्तीस फॉर्म में ठीक ही फॉर्म है, बट अभी खेल नहीं रहे। जो खेल रहे हैं जॉर्डन कॉक्स, उनकी फॉर्म अच्छी है, बट इस सीजन में आके परफॉर्मेंस नहीं आई। मार्करम इज इंपॉर्टेंट प्लेयर, ये सब के आप फॉर्म देख सकते हो। मुझे जो इंपॉर्टेंट लग रहे हैं मैं पॉइंट आउट करता जा रहा हूँ। John John Smuts, James Fuller इस मैच के गेम चेंजर बन सकते हैं, ठीक है। हमने अभी तक बैक किया है, उतना परफॉर्मेंस नहीं आया, थोड़ा सा आया है, लेकिन इस मैच में परफॉर्मेंस ज़्यादा दे सकते हैं। मार्को यानसेन है, ठीक है। इसके अलावा बॉलिंग में सिसिदा मंगाला रेगुलर अच्छा कर रहे हैं। ओटनील बार्टमैन का फॉर्म बहुत अच्छा है और विकेट टेकर बन के खेल रहे हैं। तो जॉन जॉन स्मट्स ने दोनों मैच में स्टार्ट अच्छी करी है, 66 और 28, लेकिन लास्ट मैच में जब टीम को बहुत ज़रूरत थी तो रन्स कोई खास नहीं कर पाया था स्मट्स और एडन मार्करम ने यहाँ रन किए थे, मार्को यानसन ने और ब्रॉयडन कार्स ने आके बाद में रन किए थे। टोटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऑप्शंस बहुत है इस टीम के पास, लेकिन एक प्लेयर की इनकी इंजरी हुई थी टॉम अबेल, तो मार्कस आक्रमण को स्क्वाड में लाया गया था। सो ये देखना रहेगा कि आज क्या चेंजेस होते हैं, क्या यहाँ पे ठीक हो जाते हैं टॉम अबेल आज के लिए या अभी भी इंजर्ड हैं। सो ये चीज़ के हिसाब से चेंज हो सकता है, क्योंकि इस टीम ने 3 ही ओवरसीज प्लेयर खिलाए थे, तो हो सकता है मेसन क्रेन को भी टीम मौका दे दे। अब ये डिपेंड करेगा टीम की यहाँ पे क्या सोच रहती है और क्या वो चेंजेस करते हैं। लेकिन जो टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जॉन जॉन स्मट्स डेफिनेटली आपको ओपनिंग करते दिखेंगे और आपको ये ओवर भी करते दिखेंगे। लास्ट मैच में इन्होंने 2 ओवर किए थे, मार्करम ने ओवर नहीं किया था लास्ट मैच में, लेकिन मार्करम बढ़िया बल्लेबाज है, ध्यान रखना होगा। इसके अलावा ट्रिस्टन स्टब्स है, बहुत अटैकिंग प्लेयर हैं, मार्कस एकरमैन ठीक ठाक रिकॉर्ड रखते हैं, जेम्स फुलर बढ़िया प्लेयर है, मैं कह रहा हूँ कि ये आज गेम चेंजर बन सकते हैं, ठीक है। अब हम बॉलिंग पे आते हैं। ओटनील बार्टमैन ने दोनों मैच में वो डाले हैं, पहले मैच में 3, दूसरे में 4। इंटरेस्टिंगली दोनों मैच में ट्वेंटी ओवर इन्होंने की है, पहले में अठारहवां और बीसवां, दूसरे मैच में सत्रहवां और बीसवां। तो कह सकते हो कि ये डेथ बॉलर है इनके। सो ओटनील बार्टमैन एक प्लेयर इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। इनके साथ डेथ बॉलिंग में दोनों मैच में उन्नीसवां ओवर सिसिदा मंगाला ने किया है, तो ये दो इनके बॉलर ऐसे हैं जो विकेट टेकर बन सकते हैं। मार्को यानसन अपने ओवर स्टार्ट में करते हैं, एक आधा ओवर मिडल में आके करते हैं, जरूरत पड़ने पे एक डेथ में भी डाल सकते हैं। मार्करम ने पहले मैच में 2 ओवर किए थे क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर आ गए थे सोनूरन मुत्तुस्वामी, लेकिन इस मैच में अगर लेफ्ट हैंडर आएंगे तभी मार्करम आएंगे। सो हम सामने देखेंगे लेफ्ट हैंडर ज़्यादा हुए मतलब मार्करम की ज़्यादा बॉलिंग, राइट हैंडर ज़्यादा हुए तो स्मट्स की ज़्यादा बॉलिंग। स्मट्स ने दोनों मैच में 2-2 ओवर डाले हैं। बाकी फुलर हैं और ब्राइडन कार्स है, दोनों ने 3-3 ओवर किए थे लास्ट मैच में। एक्चुअली ब्राइडन कार्स को एक लकी विकेट मिली थी, बहुत खराब गेंद पे राइली रसो उनकी आउट हुए थे। ईस्टर्न केप के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आप देख रहे हो, हर एक प्लेयर के अगर आप रिकॉर्ड देखना चाहो यहाँ आप देख सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपको मार्करम का रिकॉर्ड देखना है 95 मैच में 85 इनिंग्स में 2404 रन है, चौंतीस का एवरेज है, 20 इनकी हाफ सेंचुरीज है, 15 विकेट है। तो इस हिसाब से आप किसी का भी रिकॉर्ड रीड कर सकते हो। मान लो आपको यहाँ पे रूलोफ वैन डर मर्व का रिकॉर्ड देखना है, दो सौ छियासी मैच में अट्ठाईस सौ तिरपन बल्ले से रन है और दो सौ चौंसठ विकेट है, दो सौ चौवन विकेट है मुझे कहना चाहिए, चौंसठ नहीं। बढ़िया बॉलर है ये भी, अगर खेलते हैं ध्यान रखना पड़ेगा। डोमेस्टिकली जोनाथन हरमन ने ठीक किया है, लेकिन स्मट्स के नौ मैच में एक सौ अड़सठ रन है और बॉलिंग में भी स्मट्स ने नौ मैच में ग्यारह विकेट लिया है। ओटनील बार्टमैन नौ में पंद्रह, आयाबुला ग्युमाने नौ में आठ और जुनैद डेविड छः में तीन। अब बात करते हैं एम आई केप टाउन की, जो इस सीजन की सबसे स्ट्रॉन्ग टीम दिख रही है। हालांकि इसके star player Sam Curran regular fail हुए हैं, लेकिन हम सब जानते हैं सैम क्यूरन बहुत तगड़े खिलाड़ी हैं। उनको ऑलराउंड कॉम्प्लीमेंट देंगे Odean Smith, George Linde. Odean Smith medium pace के साथ बल्लेबाजी करते हैं, George Linde left arm spin के साथ बढ़िया बल्लेबाजी कर सकते हैं। देन यहाँ पे कगीजो रबाडा है, राशिद खान है, Jofra Archer I don't think available रहेंगे। ओले स्टोन इस मैच में कमबैक कर सकते हैं, टीम की बॉलिंग अच्छी है। लिविंगस्टोन की अभी खबर नहीं है, जब आएंगे तो डायरेक्ट खेलेंगे। अभी राजीव एंडर ड्यूसन खेल रहे हैं, डेवाल्ड ब्रेविस खेल रहे हैं, दो मैच में तीन में से बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, एक में जीरो पे आउट हुए हैं। रियान रिकल्टन है, ये भी काफ़ी सॉलिड विकल्प है, अच्छी ओपनिंग कर रहे हैं। देन रूलोफसन है, जिनकी फॉर्म रिकल्टन से बेहतर है, लेकिन ये वन डाउन आ रहे हैं। केप टाउन की प्रोबेबल इलेवन आपको ऐसे दिख रही है। डिवॉल्ट ब्रेविस ने पहले मैच में सत्तर, तीसरे में बयालीस, दूसरे में जीरो, रियान रिकल्टन बयालीस, चौदह, इक्कीस, रूलोफसन बावन और पाँच। तो ये आपकी यहाँ पे कैसी टीम में आप किसको लोगे ये मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने मैचेस फॉलो किए हैं, जब जब केप टाउन ईजी विन करा है, ब्रेविस और रिकल्टन ने रन किए हैं। जब यहाँ पे रूलोफसन के रन आए थे तब बाकी की टीम बिखर गई थी। तो अगर आप यहाँ पे सामने की टीम के यानी ईस्टर्न के बॉलर्स रख रहे हो तो रूलोफसन को ट्राई कर लेना, क्योंकि हो सकता है वो फिर से एंकर का रोल करें। ठीक है, कुछ ऐसे करके आप ट्राई कर सकते हो। राजीव एंड ड्यूसन है, बढ़िया प्लेयर है, दो मैच में तो नॉट आउट रहे हैं। सैम क्यूरैन है, एक्सीलेंट प्लेयर, हालांकि आपको बता दूं कि उतना अपनी क्षमता पे नहीं खेल पाए। बाकी इनकी टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है। नंबर नौ पे राशिद खान जिस टीम में आ रहे हैं, बल्लेबाजी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगी, आप समझ ही रहे हो। ठीक है, अब बॉलिंग में ओले स्टोन अगर आते हैं, कमबैक करते हैं तो लेने इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। जोफ्रा आर्चर नहीं खेलेंगे। जॉर्ज लिंडे अपने ओवर कर रहे हैं, पहले मैच में भी इन्होंने ओवर किए थे, दूसरे में ओवर किए, लेकिन तीसरे में तो पूरे चार ओवर डाल दिए। तो ऑन एन एवरेज तीन मैच में नौ ओवर यानी तीन मैच की तीन ओवर की एवरेज निकल रही है। ठीक है, अच्छा हमने यहाँ देखने थे एक इंपॉर्टेंट चीज़ पहले, इनकी टीम में लेफ्ट हैंड ज़्यादा है या राइट हैंड, तो इनकी टीम में लेफ्ट हैंड बैट्समैन की भी कमी नहीं है। सो मार्करम को आप ओवर करता देख सकते हो, लेकिन राइट हैंड बैट्समैन भी हैं तो इवन स्मट्स आ सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा क्रीज में कौन खड़े हैं। सो मार्करम इस मैच में ओवर कर सकते हैं। देन दोस्तों यहाँ पे आप पास डुआन यानसेन है, कुछ ओवर कर सकते हैं। लास्ट मैच में इनको पता नहीं क्यों खिलाया नहीं था, वैसे बॉलर बहुत अच्छे हैं। वकार सलामखील बहुत अच्छे अफगानी स्पिनर है, विकेट टेकर हैं, चार ओवर डाले थे और एक विकेट भी लेके गए थे। सो, यहाँ पे सैम क्यूरैन को प्रॉपर यूजेज नहीं मिल रही, otherwise Sam Curran is no less than anyone, मेरे हिसाब से तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बट इनको एज बॉलर कम ओवर मिल रहे हैं। आप केप टाउन के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख रहे हो, जिसका भी रिकॉर्ड आप रीड करना चाहो कर सकते हो। डोमेस्टिक स्काउट पे मैं आता हूँ C S A T twenty league के। रूलोफसन नौ मैच में आठ इनिंग्स, तीन सौ तैंतीस रन, सैंतालीस की एवरेज है, तीन अर्धशतक है। ठीक है, काफ़ी अच्छा खेले थे इस सीजन। ब्रेविस नौ मैच तीन सौ सत्ताईस, छत्तीस की एवरेज, एक शतक, एक अर्धशतक। वेस्ले मार्शल सात मैच एक सौ चौंतालीस, लिंडे छः मैच एक सौ छत्तीस, पोर्टगीटर छः मैच सेवेंटी नाइन, रिकल्टन छः मैच में छिहत्तर। Wickets wise Dewald Brevis पास विकेट्स भी है नौ मैच में सात, हालांकि इस टूर्नामेंट में अभी तक बॉलिंग की जरूरत नहीं पड़ी। जियाद पाँच में पाँच, डुआन यानसन सात में चार और डिलानो पोर्टगीटर छः में तीन।
एक बार मैचअप्स में नजर डाल लेते हैं। सरेल एरवी कगीजो रबाडा के आगे दोस्तों 10 गेंद में 22 रन किए हैं, आउट नहीं हुए। तो रबाडा जैसे प्लेयर को भी अरवी ने अच्छा खेला है। हालांकि स्मट्स रबाडा पे एक बार और बायरन हेंड्रिक्स पे एक बार आउट हुए हैं। Jordan Cox totally normal. Jofra Archer का लिख दिया है बट I don't think खेलेंगे, बट सेफ साइड मैंने उनके लिखे हैं मैचअप्स। बाकी के आगे मार्करम नॉर्मल है, Tristan Stubbs totally normal, Tom Abell Jofra Archer के आगे आउट है, Marcus Ackermann normal, James Fuller जो हैं आर्चर और सैम क्यूरैन के आगे एक एक बार आउट है, ठीक है। अब केप टाउन के बल्लेबाज देखते हैं ईस्टर्न केप के आगे। रियान रिकल्टन सिसिदा मंगाला के आगे तंग है, 10 गेंद 10 रन 2 विकेट। ये एक चीज़ है जो मैचअप आपको यहाँ पे सोच में थोड़ा डालेगा क्या रिकल्टन को ले या ना ले। देखो एक मैचअप आता है लेकिन बल्लेबाज को भी पता होता है मेरी वीकनेस क्या है, मुझे इंप्रूव करना है इस पर, तो हो सकता है रिकल्टन भी थोड़ा देख के आए या इनको संभल के खेलें, या फिर ऐसा भी कई बार हो जाता है कि इनकी 6 गेंद रिकल्टन की बजाय ब्रेविस ही खेल जाए, तो मैचअप उस टाइम पे यूजलेस हो जाता है। बट जो है वो है, दो बार मगाला ने इनको आउट किया है, ठीक है। Rassie van der Dussen total normal, Sam Curran Fuller. Sam Curran है दोस्तों जो जेम्स फुलर के आगे आउट हुए। मिडल सेक्स वर्सेस सरे का मैच होगा, सरे के बल्लेबाज है सैम क्यूरैन, जबकि मिडल सेक्स के bowler James Fuller. Roelof van der Merwe ने भी इनको आउट किया। रूलोफ वैन डर मर्व भी आपको पता है काफ़ी क्रिकेट खेले हैं अपनी समरसेट की टीम से, वहाँ पे इन्होंने सरे के सैम क्यूरैन को आउट किया है। जॉर्ज लिंडे और राशिद खान में आपको जेम्स फुलर ने एक बार राशिद खान को आउट करते दिखा है। फ्रेंड्स जब अपनी टीम करने आएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में Ryan Rickelton, Jordan Cox, Roelofsen और एडम रोजिंगटन है। अब कॉक्स क्योंकि 2 मैच में फेल हुआ है, मे बी रोजिंगटन आए टीम में, बट मैं तब भी रोजिंगटन इतना प्रेफर नहीं करूंगा। रियान रिकल्टन ओपनिंग पे, हालांकि 2-3 कैच पकड़ भी रहे हैं अभी तक, 3 मैच में I think 4 catch इन्होंने पकड़े हैं, बट विकेट कीपिंग रूलोफसन करेंगे। सो यहाँ पे सोच विचार करना पड़ेगा रिकल्टन और रूलोफसन में। मैक्सिमम लोग रिकल्टन साथ है, आप भी सेफ रिकल्टन को चॉइस कर सकते हो। जॉर्डन कॉक्स भी है, वन डाउन पे आ जाएंगे, हालांकि जो इनका लेवल है उस हिसाब से परफॉर्मेंस ये नहीं दे पाए। अभी के लिए मैंने दोस्तों रूलोफसन को लिया है जो कि वन डाउन पे आएंगे और एम आई केप टाउन के लिए काफ़ी हद तक जो सेकंड मैच में 50 किए थे बहुत इंपॉर्टेंट बनी थी उस मैच में। टेम्परामेंट मुझे खिलाड़ी का अच्छा लगा तो मैंने इनको लिया है। हो सकता है कि मैं रिकल्टन को ले लूँ बाद में, ये मुझे थोड़ा सोच विचार करना है। अगर सेफ जाना है तो सीधा सीधा रिकल्टन को चॉइस करो, अगर सेफ नहीं जाना, रिस्क लेके खेलने को तैयार हो तो रूलोफसन को चूज कर सकते हो। मैं एक बार फिर क्लियर कर देता हूँ, रिकल्टन टॉप ऑर्डर में ओपनिंग पे आएंगे और रूलोफसन आएंगे वन डाउन या टू डाउन पे, ठीक है, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। अब बल्लेबाजी पे आ जाते हैं। बल्लेबाजी में दोस्तों मैंने मार्करम को सबसे पहले चॉइस किया है। मार्करम एक बहुत धाकड़ प्लेयर हैं, आपने इनको सनराइज हैदराबाद में भी देखा है, साउथ अफ्रीका की टीम के लिए भी देखा है और काफ़ी ज़्यादा तेज़ खेलते हैं। अच्छी बात यह है कि इनके पास ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी है और क्योंकि सामने की टीम ने हमने पहले ही लेफ्ट हैंडर्स पॉइंट आउट किए हैं जो केप टाउन एमआई में आपको देखने को मिलेंगे, तो इस वजह से मार्करम आपको बॉलिंग करते दिख सकते हैं, ठीक है। तो मैंने मार्करम को सबसे पहले चूज़ किया। डेविड ब्रेविस यहाँ पे केप टाउन एमआई की तरफ से ओपनिंग करेंगे, अटैकिंग प्लेयर है, बहुत तेज़ी से खेलते हैं और आपको बता दूंगी इनके पास बहुत अच्छे अच्छे शॉट्स हैं, चौके छक्के तो आराम से लगा लेते हैं, लेग साइड और ऑफ साइड और दोनों तरफ बहुत अच्छे शॉट्स लगाना जानते हैं। सो इस प्लेयर की जो एक वीकनेस मुझे दिखी थोड़ी सी ये है कि अगर बॉल आप स्टार्ट में इन स्विंग करके इनको थोड़ा तंग कर सको, इसके अलावा मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं दिखी। इनकी एज वेज लग के चौप ऑन हो जाए तो स्टार्ट में हो सकता है, थोड़ा ये टिक जाए तो ये बंदा स्कोर करके ही जाता है। ट्रिस्टन स्टब्स है, most expensive player of this auction, but अभी तक इनका उतना दिखा नहीं कि ये क्यों सबसे महंगे थे। ये हो जाता है, अच्छे से अच्छे प्लेयर को भी वक्त लगता है, कोई ऐसा तो है नहीं पहले ही मैच में आके हंड्रेड मार देंगे, बट स्टब्स की कैपेबिलिटी बहुत अच्छी है। मुंबई इंडियंस में ये डेवाल्ड ब्रेविस की तरह सेलेक्ट हो चुके हैं, दोनों ही बेस्ट खेले थे अंडर नाइनटीन में, बट मुंबई इंडियंस ने तो लिया, यहाँ पे ईस्टर्न केप ने लिया, लेकिन परफॉर्मेंस अभी तक नहीं दिया स्टब्स ने। आज के मैच में दे सकते हैं, अच्छा बल्लेबाजी ग्राउंड है। Then Rassie van der Dussen है, केप टाउन एमआई से आपको टू से थ्री डाउन देखने को मिलेंगे, इससे नीचे नहीं जाएंगे। टेक्निकली साउंड प्लेयर हैं, टेस्ट मैचेस भी खेल चुके हैं साउथ अफ्रीका के लिए, मैं इन्हीं को इस टीम में अपनी सिलेक्ट करूंगा। ठीक है, तो आप स्टब्स को लेना चाहो ले सकते हो। पॉटगीटर, लिविंगस्टोन, इनको मैंने नहीं लिया, लिविंगस्टोन अभी इंजर्ड है, न्यूज़ नहीं है कुछ, अगर खेलेंगे तो लूंगा। पॉटगीटर को मैं नहीं ले रहा, सरेल एरवी ओपनिंग पे है बट मैं नहीं ले रहा। टॉम अबेल खेलेंगे तो एक ऑप्शन है बट मैं तब भी नहीं ले पाऊंगा, ना मार्कस अहमद को, ना हरमन को, ना वेस्ले मार्शल को। हरमन वैसे अच्छी रिसेंट फॉर्म में है बट मैं इनको सिलेक्ट तब भी नहीं कर पाऊंगा। मार्कस एक्करमैन ओपनर है बट लास्ट मैच में टॉम अबेल इंजर्ड हुए तो इनको सीधा फोर डाउन पे उन्हीं की रिप्लेसमेंट लेके आया गया। और जब एक प्लेयर जो ओपनर है उसको फोर डाउन पे आप भेज रहे हो तो उनको थोड़ी मुश्किलात आ सकती है, जिस वजह से मैं उनकी नेचुरल पोजीशन में ना खेलने की वजह से इतना रिकमेंड नहीं करूँगा मार्कस एक्करमैन को। बॉलिंग में देखो, ऑलराउंडिंग में भी बहुत विकल्प है, आपको मैं सजेस्ट करूंगा आप चार ऑप्शन जरूर लेके चलो। सबसे पहले आते हैं मार्को यानसन, जो आपको ओवर भी करके देंगे और लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। जॉर्ज लिंडे जो आपको तीन से चार ओवर दे सकते हैं और लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी। सैम क्यूरन जो आपको बढ़िया ओवर देंगे, अभी तक इन्होंने अपनी कैपेबिलिटी नहीं दिखाई, ओवर कटे भी हैं एक्चुअली, बट ये बल्लेबाजी में जल्दी आ रहे हैं। मेरे हिसाब से वो थोड़ा गलत भी है, या तो इनको ओपनिंग करवाओ जो इन्होंने सी एस के लिए करके कामयाबी से अच्छे रन किए हैं, या फिर इनको फिनिशिंग करवाओ। अब क्या हो रहा है, सैम क्यूरन को आप कहोगे यार पीयूष भाई थ्री डाउन पे आ रहे हैं, ठीक है टू डाउन पे आ रहे हैं, कोई बात नहीं आने दो, ये तो द हंड्रेड में भी थ्री डाउन आ जाते थे। दोस्तों द हंड्रेड में हंड्रेड बॉल्स होती थी, ये टी ट्वेंटी है जहाँ वन ट्वेंटी बॉल्स है। जब तक ये आते हैं तब तक थोड़ा सा ये ऐसा लगता है मारे या ना मारे, उस सोच में आउट होते जा रहे हैं। फिर भी सैम क्यूरन मेरी number choice one number one choice रहेगी। क्यों भाई? क्योंकि बेस्ट खिलाड़ी है, सबको पता है। ओडियन स्मिथ अगेन बहुत अच्छे आप कह सकते हो पावर हिटर हैं, तेज़ी से शॉट खेलना जानते हैं, लेकिन गेंदबाजी में इनको एक से दो ओवर ही मिलेंगे। पिछले मैच में लकीली हमने लिया था और पहले ही ओवर में आके दो आउट कर गए थे। अब फिर से क्या दो ओवर मिलते हैं या ज़्यादा ओवर, ये सिचुएशन पर डिपेंड करेगा। ओडियन स्मिथ लेकिन एक विकल्प रहेंगे। John John Smuts left arm orthodox plus बल्लेबाजी, इस मैच में मैं थोड़ा डाइसी हो रहा हूँ इनको लेने को, बट मुझे प्लेयर बहुत पसंद है। जेम्स फुलर है, आपको ये देंगे ओवर तीन से चार ओवर, साथ में आपको फाइव डाउन पर बल्लेबाजी दे देंगे, अच्छे विकल्प है। टोटली आप पास बहुत सारे विकल्प हैं। डुआन जॉनसन, मार्को यानसन के भाई लास्ट मैच नहीं खेले, आया बोला युमाने खेलते भी हैं तो मैं नहीं लूंगा। इन सब विकल्प में मुझे सबसे अच्छे लगे यहाँ Marco Jansen, Sam Curran, John John Smuts, और एक प्लेयर आपको लेना है लिंडे में, ओडियन स्मिथ में या फुलर में। ये सिचुएशनल रहेगा और डिपेंड करेगा कि आप क्या सोच विचार कर रहे हो और किस हिसाब से ले रहे हो। मान लो कि टॉस पे अगर आप थोड़ा जाओगे, सीटी की अगर बॉलिंग है तो आप ले सकते हो, या जॉर्ज लिंडे या ओडियन को, अदरवाइज आप फुलर को भी उठा सकते हो। मेरे हिसाब से इस मैच में गेम चेंजर फुलर बन सकते हैं। फिलहाल मैंने सेफली जॉर्ज लिंडे को पिक किया है, लेकिन मेरी टीम में यहाँ पे चेंज हो सकता है। इवन ये हो सकता है कि मैं स्मट्स को छोड़ के चले जाऊँ। सो ये रिस्क मेरे को किस प्लेयर पे लेना है ये मैं लाइनअप के हिसाब से जज कर पाऊंगा। तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम में जुड़े रहना, वहाँ पे मैं आपको फाइनल अपना कॉल बता दूंगा। बॉलिंग पे मैं आ गया हूँ। बॉलिंग में मुझे काफ़ी क्लियर है, दो बॉलर्स तो मुझे जो चाहिए, रबाडा और राशिद के बिना मैं नहीं जाऊंगा। ये दोनों विकेट टेकर हैं, मुंबई के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और दोनों काफ़ी बढ़िया काम करके जा सकते हैं। दोनों पास ये कैपेसिटी है कि वो दो दो तीन तीन विकेट चटका दें। इसके अलावा राशिद थोड़ी सी बल्लेबाजी भी ऑफर करते हैं। देन आती है कन्फ्यूजन, अगर तो ओले स्टोन खेल गए उनको लेना भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, अदरवाइज ईस्टर्न केप के बाटमैन और मगाला है जो कि दोनों अच्छे बॉलर्स हैं, दोनों ने विकेट निकाली हैं। ठीक है, एक चीज़ आप समझ के चलो, बाटमैन और मगाला दोनों ही अच्छे विकेट टेकर हैं। सीसीदा मगाला आपको करके देंगे दूसरा ओवर, चौथा ओवर, देन दो ओवर ये आपको प्रॉब्ली एक मिडल में दे देंगे थर्टीन टाइप और एक नाइनटीन्थ, ऐसे इनके चार ओवर रहते हैं। बाटमैन के पहले मैच में तीन ओवर थे जिसमें अठारहवां और बीसवां ओवर भी था और अगले मैच में भी इन्होंने बीसवां ओवर डाला है। सो बाटमैन एक more of a death bowler है, इसलिए मैं बाटमैन को चूज़ करूँ। डेथ में कई बार विकेट ज़्यादा चले जाती है, तो ये रीज़न है मैंने इनको चूज़ किया। आप मेरी टीम से पहले एक बार बाकियों के बारे में भी समझ लें। ओले स्टोन अगर आते हैं मैं मजबूर हो जाऊंगा लेने को, विकेट टेकर हैं। ब्रॉयडन कार्स अच्छे फास्ट बॉलर हैं इंग्लैंड के, बट यहाँ पे आपको बता दूं कि मेरे को लास्ट मैच में इनकी बॉलिंग अच्छी नहीं लगी थी। आर्चर बढ़िया बॉलर है बट अभी खेलने पे डाउट है, लेस चांस ही है। वकार सलाम के लिए अफगानी स्पिनर बढ़िया विकेट टेकर है। मेसन क्रेन है, ये रन भी बहुत खाते हैं, विकेट भी ले जाते हैं, बट वकार सलाम के लिए मुझे more of a wicket taker लगते हैं इनसे। रूल ऑफ एंडर में एक्सपीरियंसड है, हालांकि अब विकेट्स थोड़ी कम आ रही है बट अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं। बायरन हेंड्रिक्स फास्ट, जुनैद डेविड है स्पिन बॉलर, जियाद इब्राहिम्स है। इसमें जो मुझे लगता है सबसे अच्छी ऑप्शंस अगेन बाटमैन, मगाला और ओले स्टोन है। ओले स्टोन खेलेंगे तो मैं मजबूर हो जाऊंगा लेने को, फिर उस केस में मैं क्या करूंगा, यहाँ से एक ऑलराउंडर हटाऊंगा, जॉर्ज लिंडे टाइप प्लेयर को हटा के मुझे यहाँ पे लेने पड़ेंगे ओले स्टोन, फिर मैं भी बाटमैन की जगह मैं फुलर भी कर सकता हूँ। ये ऑल डिपेंड करेगा सिचुएशन पे और सिनेरियो के ऊपर। फिलहाल हम इसी टीम से चलते हैं, लेकिन फाइनल में चेंज आपको देखने को मिल सकता है। कमेंट्री ये कुछ बताया नहीं गया था कि यहाँ पे कितने ठीक हो गए हैं टॉम एबेल, तो अगर वो ठीक हो गए तो वो वापसी करेंगे। वैसे तो मैं तब भी इतना उनको टीम में ट्राई नहीं कर पाऊंगा। सीवीसी के लिए दोस्तों आप पास जो विकल्प है, मैंने तो देखो कैप्टनसी अपनी सैम क्यूरैन को दी है और मैं अगले मैच में भी करूंगा, चाहे ये जीरो रन करे जीरो विकेट, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग है खिलाड़ी है और मेरे को इनके साथ ही कंफर्ट है कैप्टनसी में। वाइस कैप्टनसी पास जो आप पास विकल्प है, मार्करम है, आप पास ब्रेविस है, आप पास जॉन जॉन स्मट्स हैं और जॉर्ज लिंडे। अगर आप बॉलिंग में जाना चाहो, रबाडा और राशिद भी खराब नहीं है, तो विकल्प तो बहुत है, बट मैंने अपनी कैप्टनसी सैम क्यूरैन को दी है, वाइस कैप्टनसी मार्करम को। पीयूष भाई क्या हम एक सॉलिड बॉलर के लिए जा सकते हैं, क्योंकि मुंबई इंडियंस की बॉलिंग बहुत अच्छी है? बिल्कुल आप रबाडा या राशिद के लिए भी जा सकते हो। मैंने अपनी कप्तानी सैम क्यूरैन और वाइस कैप्टनसी एडन मार्करम को दी है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू दोस्तों आपको कुछ हेल्प होगी। अगर आपको लगता है आपने कुछ सीखा तो लाइक कमेंट शेयर करके दोस्तों से शेयर कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। I will see you again soon.